तो अहम खबर आपको बता दें, जहां गृह मंत्री अमित शाह का jaipur दौरा है आज और jaipur दौरे के दौरान one to one minute to minute कार्यक्रम यहां पर होते नजर आएंगे। अमित शाह के जनरल काउंसिलिंग की अहम बैठक में हिस्सा लेने जा रहे हैं, जहां इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर के विशेष चर्चा होगी। अध्यक्षता देखिए सीएम गृह मंत्री अमित शाह के द्वारा की जाएगी और सीएम अशोक गहलोत भी इस बैठक में शामिल होंगे और उनके साथ आठ राज्यों के और भी मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल भी इस बैठक में शामिल होने पहुंचेंगे। वहीं jaipur दौरा काफी ज्यादा अहम, क्योंकि ये जो बैठक है ये 25 साल बाद होने जा रही है, जिसको लेकर के केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह का jaipur दौरा है आज और अमित शाह का मिनट टू मिनट कार्यक्रम यहाँ पर तय है, जिसको लेकर के यहाँ पर कई राज्यों में मुख्यमंत्री और उपराज्यपाल भी इसमें हिस्सा लेने वाले हैं। और साथ ही साथ 25 साल बाद jaipur में उत्तर क्षेत्रीय परिषद की ये बैठक जो है वो होने जा रही है, जिसकी अध्यक्षता गृह मंत्री के द्वारा किया जाएगा। और इसी विषय पर तमाम जानकारी और अपडेट के साथ हमारे संवाददाता अक्षय जायसवाल सीधे हमारे साथ जुड़ गए। अक्षय, किस तरह की तैयारी देखी जा रही है गृह मंत्री अमित शाह के आगमन को लेकर?
जी देखिए, 25 साल बाद ये बैठक होने जा रही है। उत्तर परिषद क्षेत्र की ये बैठक होने जा रही है, जिसको ले ये अमित शाह लेते हुए नजर आएंगे। दस पांच का अराइवल है अमित शाह का, jaipur उतर जाएंगे और उसके बाद सीधे एक होटल में जाने का प्रोग्राम है, वहीं सारे प्रोग्राम है। अधिकतर मुख्यमंत्री राजस्थान में मौजूद है, चाहे जयराम ठाकुर हो चाहे अन्य मुख्यमंत्री हो, वो यहाँ पर मौजूद है।
हम्म
मिनट टू मिनट यहाँ पर कार्यक्रम रहेगा, जिसका उद्बोधन यहाँ पर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत और दीप प्रज्वलित करते हुए सभी जो तमाम नेता यहाँ पर देखते हुए नजर आएंगे। एक बार मैं आपको बता दूं कि कुछ भाजपा कार्यकर्ता एयरपोर्ट पे आना यहाँ पर शुरू हो चुका है और पुलिस की भी चाक चौबंद यहाँ पर साफ तौर पर देखने को मिल रही है।
हम्म।
सुरक्षा में कोई अचूक ना हो, जिसको लेकर यहाँ पर पूरी तरीके से पुलिस अलर्ट मोड पर यहाँ पर नजर आ रही है। भाजपा कार्यकर्ताओं का, नेताओं नेताओं का आना यहाँ पर शुरू हो चुका है। आ, हमारे साथ बसंत पांडे यहाँ पर मौजूद है, खास बातचीत करेंगे। आज जिस तरीके से जो बैठक हो रही है, किस तरीके से देखते हैं, क्योंकि 25 साल बाद ये बैठक होने जा रही है, क्या विशेष चर्चा हो सकती है और क्या विशेष मुद्दे रहेंगे इस बैठक में?
देखिए, उत्तरी क्षेत्रीय परिषद की आज 25 साल बाद राजधानी jaipur में बैठक होने जा रही है। तीसवीं बैठक है जिसमें खुद केंद्रीय मंत्री अमित शाह मौजूद रहेंगे और सात राज्यों के जो है प्रतिनिधि मंडल इसमें शामिल होंगे, जिसमें चार राज्यों के मुख्यमंत्री और चार केंद्रीय शासित राज्य हैं उनके उपराज्यपाल जो है इसमें शामिल होंगे। सात एजेंडे रखे गए हैं जिन पर चर्चा की जाएगी। इसके साथ साथ ही भागड़ा जो प्रोजेक्ट प्रबंधन बोर्ड बनाया गया था, इसको लेकर भी यहाँ चर्चा की जाएगी। इसके साथ साथ ही ई आर सी पी जो प्रोजेक्ट है इसको लेकर भी मुख्यमंत्री जो है चर्चा कर सकते हैं। केंद्र से जो राज्यों को कर मिलता है इस पर भी जो है चर्चा की जा सकती है। अलग अलग राज्यों के जो प्रतिनिधिमंडल आएंगे अपने राज्यों के कई योजनाओं को लेकर भी यहाँ चर्चा की जा सकती है। इसके साथ साथ ही जो ग्यारह बजे दीप प्रज्वलन के साथ इसका शुभारंभ होगा। दस बज के बीस मिनट में जो है एयरपोर्ट जो है केंद्रीय मंत्री पहुंचेंगे और यहाँ से जो है जो बीजेपी प्रदेशाध्यक्ष सतीश पूनिया वो उनका स्वागत कर, कर, करेंगे। इसके बाद ग्यारह बज के पांच मिनट में मुख्यमंत्री अशोक गहलोत का स्वागत उद्बोधन होगा जो कि ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक चलेगा। मिनट टू मिनट यहाँ कार्यक्रम रखे गए हैं। एक बज के चालीस मिनट पर जो है केंद्रीय मंत्री का समा जो उद्बोधन होगा वो समापन उद्बोधन होगा। इसके साथ साथ जानकारी ये भी मिल रही है क्योंकि कल जिस तरह पुलिस का जो है बीजेपी कार्यालय का दौरा था तो जानकारी ये भी मिल रही है कि कहीं ना कहीं बीजेपी कार्यालय भी जा सकते हैं क्योंकि आगामी विधानसभा चुनाव पास में है। तो ऐसे में जिस तरह की गुटबाजी की स्थिति देखने को मिली थी बीजेपी में अलग अलग खेमे बढ़ गए थे और पूर्व में जो जेपी नड्डा है वो भी आए थे यहाँ मनमुटाव खत्म करने को लेकर। पूर्व मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे को भी दिल्ली भी तलब किया गया था क्योंकि अब चुनाव का समय कम बचा है तो ऐसे मनमुटाव की स्थिति को समाप्त करने को लेकर बीजेपी कार्यालय भी जा सकते हैं और वहां पार्टी के पदाधिकारियों के साथ चर्चा भी कर सकते हैं। अहम मुद्दा है भाखड़ा जो प्रबंधन बोर्ड है क्योंकि ये इस बोर्ड की स्थापना 1960 में हुई थी और एक हस्ताक्षर हुआ था कि तीन नदियों का पानी जो है भारत को आवंटित होगा, तीन नदियों का पानी जो है पाकिस्तान को आवंटित होगा। इसमें नियुक्ति को लेकर कहीं ना कहीं पेच अटका था जिसको लेकर अलग राज्यों में विवाद होने में लगा था। उस विवाद को भी खत्म करने को लेकर चर्चा की जा सकती है। करनाल प्रोजेक्ट जिसको राष्ट्रीय प्रोजेक्ट बनाने की मांग को लेकर लगातार जो है कांग्रेस की ओर से सड़कों पर प्रदर्शन किया गया था तो उस मुद्दे को भी यहां बुनाया जा सकता है। इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा इसको लेकर भी यहां चर्चा की जा सकती है। जो प्रतिनिधिमंडल आएंगे सात आठ अलग अलग राज्यों से वो इस पर इंटरनल सिक्योरिटी को लेकर भी अपने विचार व्यक्त कर सकते हैं। जी
बसंत जी, देश भर के अगर माहौल की बात करें तो इस पे भी क्या सुरक्षा व्यवस्था को लेकर भी, क्योंकि अधिकतर मुख्यमंत्री जयपुर है, जयराम ठाकुर हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री, अशोक गहलोत जो मुख्यमंत्री राजस्थान के हैं, सुरक्षा को लेकर भी देश भर में क्या इसको भी लेकर बातचीत हो सकती है यहाँ पर आज?
देखिए, इंटरनल सिक्योरिटी का एक बड़ा मुद्दा है जिसको लेकर जो आठ प्रतिनिधि आ रहे हैं, चार राज्यों के मुख्यमंत्री इसमें शामिल होंगे। भगवंत मान के आने की भी जानकारी मिल रही है, मोहनलाल खट्टर जो है उसकी भी जानकारी मिल रही है। इसके साथ साथ ही जयराम ठाकुर जो कि कल पहुंच चुके हैं और शुरुआत में जो स्वागत उद्बोधन होगा वो मुख्यमंत्री करेंगे। ग्यारह बज के पांच मिनट और ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक उनका उद्बोधन होगा और सात एजेंडे बताए जा रहे हैं जिन पर चर्चा होगी। ईआरसीपी प्रोजेक्ट हो, भाखड़ा प्रबंधन बोर्ड हो, इसको लेकर अहम चर्चा की जा सकती है। इसके साथ साथ इंटरनल सिक्योरिटी का मुद्दा, इसको लेकर भी चर्चा की जा सकती है क्योंकि करनाल जो प्रोजेक्ट था इसको राष्ट्रीय प्रोजेक्ट का दर्जा देने को लेकर पूर्व में भी कांग्रेस की ओर से लगातार विरोध प्रदर्शन देखने को मिला था। केंद्रीय मंत्री गजेंद्र सिंह पर भी निशाना साधा गया था। तो इन तमाम मुद्दों को लेकर भी चर्चा की जाएगी। साथ ही साथ अलग अलग राज्यों से जिस तरह प्रतिनिधि आ रहे हैं वो अपने अपने राज्यों के मुद्दों को जो लेकर जो है amit shah से चर्चा कर सकते हैं। इसके साथ साथ ही तीन से पांच बजे जो है बीजेपी कार्यालय में भी जाने की जानकारी मिल रही है। वहां पर भी पार्टी के पदाधिकारियों के साथ चर्चा करेंगे क्योंकि विधानसभा चुनाव पास में है और मनमुटाव की स्थिति जिस तरह बीजेपी में देखने को मिली थी, अलग अलग गुट बन गए थे, उन गुटों को खत्म करने को लेकर और जो आपसी कलह थी उसको खत्म करने को लेकर भी यहाँ पार्टी के पदाधिकारियों के साथ चर्चा की जा सकती है। सबसे बड़ा मुद्दा है भाखड़ा प्रबंधन बोर्ड का क्योंकि इसकी स्थापना जो है 1960 में हुई थी। तीन अलग अलग नदियों का जो है हस्ताक्षर करते हुए जो है आवंटित की गई थी। इसमें जो है तीन नदियां जो है भारत को दी आवंटित की गई थी और तीन नदियां जो है पाकिस्तान को आवंटित की गई थी। नियुक्ति की, की मांग को इसमें नियुक्ति का एक बड़ा मुद्दा अटका था, जिसको लेकर पूर्व में पंजाब में भी विरोध प्रदर्शन हुआ था, अलग अलग राज्यों में विरोध प्रदर्शन देखने को मिला था। तो उन तमाम मुद्दों को लेकर आज चर्चा की जाएगी। निश्चित तौर पर अलग अलग राज्यों के जिस तरह प्रतिनिधि यहाँ आए हैं, तो निश्चित तौर पर मुख्यमंत्री भी यहाँ ईआरसी प्रोजेक्ट को लेकर अपनी बात रखें।
बिल्कुल, और देखिए यहाँ पर काफी अक्षय काफी अहम मुद्दे हैं, काफी अहम विषय हैं जिन पर आज चर्चा होने वाली है। और ये साफ तौर पर जाहिर हो रहा है कि अगर अमित शाह पहुंच रहे हैं तो बहुत से मुद्दे होंगे। वैसे भी राजस्थान में इस वक्त जो कुछ मुद्दे हैं वो काफी ज्यादा राजनीति सियासत जो है उसका पारा हाई करती नजर आ रही है और इसीलिए बहुत जरूरी है आज गृह मंत्री अमित शाह का दौरा।
अरुण सिंह आ रहा है।
आपका बहुत शुक्रिया अक्षय तमाम जानकारी साझा करने के लिए, और नजर बनाए रखेगा और भी अपडेट आपसे लेते रहेंगे।